हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं अतिथि व्याख्याता government Pandit Jayalan arts and science PG college Bemetara से डिपार्टमेंट ऑफ बॉटनी से जो है एमएससी सेकंड सेमेस्टर का जो पेपर थर्ड है प्लांट फिजियोलॉजी, वहाँ से एक important topic from cell signalling जो है आज आप लोग के साथ डिस्कस करने जा रही हूँ, जो है calcium calmodulin cascade. ठीक है, calcium calmodulin cascade. इस calcium calmodulin cascade को जो है calcium calmodulin कॉम्प्लेक्स के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो ये जो है calcium calmodulin cascade या calcium calmodulin जो कॉम्प्लेक्स है वो एक्चुअल में होता क्या है ये जानते हैं। तो सबसे पहले जो है कैल्शियम जो है ऑलरेडी हम लोग को पता है कि क्या होता है, तो आइए जान लेते हैं कि कैल्मोडुलिन क्या होता है। ठीक है, कैल्मोडुलिन, ये कैल्मोडुलिन क्या होता है? ये जो कैल्मोडुलिन होता है ये एब्री, ये जो है एब्रीविएशन होता है किसका? ये कैल्शियम मॉड्यूलेटेड प्रोटीन। ठीक है, इसकी किसका एब्रीविएशन है? कैल्शियम मॉड्यूलेटेड प्रोटीन। ठीक है, इसका जो कैल्शियम मॉड्यूलेटेड प्रोटीन्स होते हैं इसका ही एब्रीविएशन जो है क्या कहलाता है? कैल्मोडुलिन कैसे कहलाता है। इसी को आइए देख लेते हैं। कैल मॉड्यूल एन, ठीक है, कैल मॉड्यूल एन, इसी को मिलाकर के क्या कहता है? कैल्मोड्यूलिन। ठीक है, इसी को मिलाकर के कहते हैं कैल्मोड्यूलिन। ये जो कैल्मोड्यूलिन होता है ये क्या होता है? ये कैल्मोड्यूलिन जो है एक स्मॉल हाईली कंजर्व्ड, ठीक है, ये एक बहुत ही छोटा सा हाईली कंजर्व्ड, हाईली कंजर्व्ड जो है एक कैल्शियम के साथ में, ये calcium binding cytosolic cytosolic acidic protein होता है। ठीक है, इस ये जो है कैल्मोडुलिन जो है कैल्शियम के साइड बाइंड करता है, इसीलिए इसको calcium calmodulin जो है cascade के नाम से जाना जाता है। तो ये calcium calmodulin cascade जो है उसमें जो है कैल्शियम और कैल्मोडुलिन का जो बाइंडिंग होता है, इसीलिए हम इस कॉम्प्लेक्स को क्या कहते हैं? Calcium calmodulin कॉम्प्लेक्स कहते हैं। और जो कैल्मोडुलिन होता है वो क्या होता है? बहुत ही छोटा सा highly conserved cytosolic acidic protein होता है। ठीक है, ये कहाँ पाया जाता है? ये पाया जाता है सभी यूकेरियोटिक, सभी यूकेरियोटिक सेल्स में पाया जाता है एंड एक्ट करता है एज एन इफेक्टर। ठीक है, एक्ट करता है एज एन इफेक्टर और regulator, ठीक है, in a wide variety of कहां पे, सेल्यूलर रिस्पॉन्सेज में, ठीक है, रिस्पॉन्सेज में यूकैरियोटिक सेल्स में प्रेजेंट होता है और एक्ट करता है एज एन इफेक्टिव मॉलिक्यूल और regulatory molecule in the various cellular responses, ठीक है। अब ये जो है जनरली क्या करता है, it is an intercellular target receptor, ठीक है, इंट्रासेल्युलर, इंट्रासेल्युलर टारगेट रिसेप्टर होता है ये, इंट्रासेल्युलर टारगेट रिसेप्टर होता है जो कि क्या करता है, एक्ट करता है एज अ सेकेंड मैसेंजर, ठीक है, एक्ट करता है as a second messenger for calcium, ठीक है, कैल्शियम के लिए जो है ये एक्ट करता है as a second messenger. And ये जो बाइंडिंग होती है कैल्शियम की, यानी कि जो है अगर कैल्शियम बाइंड नहीं होता है तो calmodulin जो होता है, ठीक है, calmodulin कैसा होता है, ये इनएक्टिव फॉर्म में प्रेजेंट होता है कहाँ पे, साइटोसॉल के अंदर। बट जैसे ही जो है कैल्शियम एंड calmodulin क्या हो जाते हैं, बाइंड हो जाते हैं, तो ये क्या हो जाते हैं, ये calmodulin जो होते हैं एक्टिव हो जाते हैं और ये जो है आगे चल करके जो है क्या करते हैं, calcium calmodulin cascade का जो है फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। Then उसके बाद में जो है जैसे ही कैल्शियम और calmodulin जो है क्या होते हैं, बाइंड हो जाते हैं, तो calmodulin एक्टिवेट हो गए, तो ये फर्दर क्या करेंगी, ये जो है फर्दर जो है सिग्नल ट्रांसडक्शन, ठीक है, सिग्नल ट्रांसडक्शन जो है प्रोसेस उसमें पार्टिसिपेट करेंगे और इनके पार्टिसिपेशन से क्या होगा, रिलेवेंट प्रोटीन या फिर जो है टारगेट प्रोटीन, ठीक है, रिलेवेंट प्रोटीन या फिर टारगेट प्रोटीन्स जो होंगे का फॉर्मेशन करेंगे, ठीक है। तो आइए इसका जो है calmodulin का स्ट्रक्चर देख लेते हैं। स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर ऑफ calmodulin, यानी कि calmodulin जो है वो किस तरीके का होता है। तो calmodulin जो है, जैसे कि हमने कहा कि कैसा होता है, ये बहुत ही छोटा सा मॉलिक्यूल होता है, प्रोटीन मॉलिक्यूल जो होता है। एंड then ये जो है क्या करता है, इस calmodulin में जो है क्या होते हैं, स्मॉल प्रोटीन मॉलिक्यूल होता है जिसमें फोर क्या होता है, फोर कैल्शियम, ठीक है, फोर कैल्शियम बाइंडिंग साइट्स होती हैं, फोर कैल्शियम बाइंडिंग साइट्स होती हैं। ये जो फोर कैल्शियम बाइंडिंग साइट्स होती हैं, इनके इन ये क्या करती हैं, यहाँ पे जा आकर के जो है कैल्शियम बाइंड होता है। अब जैसे ही कैल्शियम और कैल्मोडुलिन, ठीक है, कैल्शियम और कैल्मोडुलिन क्या हुए, ये बाइंड हो गए, तो ये क्या करेंगे, कैल्मोडुलिन के स्ट्रक्चर में, कैल्मोडुलिन के स्ट्रक्चर में क्या होगा, एक जो है कंफर्मेशनल चेंज, कंफर्मेशनल चेंज आएगा, ठीक है। और ये कंफर्मेशनल चेंज के कारण ही जो है क्या होगा कि जो है कैल्शियम जो है वो कैल्मोडुलिन के साथ बाइंड करके जो है टारगेट प्रोटीन, ठीक है, टारगेट प्रोटीन के फॉर्मेशन के लिए सिग्नल ट्रांसडक्शन के पाथवे में पार्टिसिपेट करेगा। अब ये जो कैल्मोडुलिन जो होता है इसका स्ट्रक्चर जो है सिमिलर होता है to the troponin, similar to troponin C, ठीक है। इसका स्ट्रक्चर जो होता है ट्रोपोनिन सी से सिमिलर होता है, जो कि वो, ये भी क्या है, ये भी कैल्शियम बाइंडिंग प्रोटीन है, कैल्शियम बाइंडिंग प्रोटीन है। बट ट्रोपोनिन सी क्या होता है, ये लार्ज साइज का होता है एज कंपेयर टू जो है क्या है हमारा कैल्मोडुलिन, ठीक है। ट्रोपोनिन सी क्या है, लार्ज साइज है, एंड जो कैल्मोडुलिन होता है, कैल्मोडुलिन इसका साइज क्या होता है, स्मॉलर होता है as compare to the troponin C molecule. तो आइए इसका स्ट्रक्चर देख लेते हैं। जैसा हमने क्या कहा कि जो है इनमें क्या होते हैं, इनमें जो है फोर कैल्शियम बाइंडिंग साइट्स होते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, ये कैल्मोडुलिन है, ठीक है, कैल्मोडुलिन है। अब ये जो कैल्मोडुलिन है वो क्या होता है, ये जनरली जो है कैसा होता है, इनएक्टिव फॉर्म में होता है। इनएक्टिव फॉर्म में क्यों होता है, क्योंकि जो है इसमें जो है स्पेसिफिक साइट्स होते हैं फॉर the calcium binding. अगर ये कैल्शियम के साथ बाइंड करेगा तभी जाकर के क्या होगा, ये जो है एक्टिवेट फॉर्म में आएगा। अब एक्टिवेट फॉर्म में आएगा तभी जो है ये क्या करेगा, पार्टिसिपेट का, करेगा सिग्नल ट्रांसडक्शन में। तो इसमें क्या है, ये नॉर्मल इनएक्टिव, इनएक्टिव कैल्मोडुलिन है, ठीक है, इनएक्टिव कैल्मोडुलिन है। जैसे ही ये इनएक्टिव कैल्मोडुलिन क्या करेगा, ये बाइंड करेगा विद कैल्शियम, ठीक है। जैसे ही क्या करेगा, ये कैल्शियम के साथ में बाइंड करेगा, तो ये जो इनएक्टिव कैल्मोडुलिन है, ठीक है, इनएक्टिव कैल्मोडुलिन है, ये क्या करेगा, ये एक्टिव हो जाएगा, ठीक है। ये इनएक्टिव कैल्मोडुलिन क्या हो गया, ये अब कन्वर्ट हो गया इनटू एक्टिव कैल्मोडुलिन। अब ये जो है क्या होगा, ये जो है जनरली क्या करेगा, एक्टिव कैल्मोडुलिन यानी कि calcium calmodulin cascade जो है टारगेट प्रोटीन्स, ठीक है, टारगेट प्रोटीन के प्रोडक्शन में जो है पार्टिसिपेट करेंगे। अब जनरली जो है हम लोग जैसे कह रहे हैं कि कैल्मोडुलिन जो है इसके साथ में ही बाइंड अप करता है, तो जो है ये फंक्शन कैसे करते हैं, तो इसको आइए देख लेते हैं। जैसे कि हमने ऑलरेडी बात किया था अबाउट ये जो स्ट्रक्चर है, इसको हम लोगों ने already IP three P, IP three DAG pathway, phosphatidyl inositol pathway जो है उसमें हमने देखा था कि जो है किस तरीके से जो है जीपीसीआर के साथ में जो है लिगेंड्स आकर के बाइंड करते हैं, G alpha G beta G gamma के साथ में जो है, जो है जीटीपी का जो है बाइंडिंग करवाते हैं और जीडीपी को जो है रिलीज करवाते हैं, जिसके कारण जी अल्फा जो होता है क्या करता है, जी अल्फा आगे चल करके जो है पीएलसी बीटा एंजाइम को एक्टिवेट कराता है, जिसके कारण ये पीएलसी बीटा एंजाइम जो है क्या करता है, क्लीव करता है जो है पीआईपी टू को, फॉस्फेटिडाइल इनोसिटॉल जो है उसको। Then इसके बाद में जो है पीआईपी टू जो है दो जो है दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है। पहला पार्ट है डीएजी, सेकंड पार्ट है आईपी थ्री। और ये जो आईपी थ्री क्या करता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, ठीक है, आईपी थ्री जो है क्या करता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के जो आयन गेटेड चैनल्स हैं उनके साथ बाइंड करके कैल्शियम को रिलीज करवाता है इनसाइड the cytoplasm, ठीक है। अभी जैसे ही जो है कैल्मोडुलिन जो कि कहाँ प्रेजेंट है, कैल्मोडुलिन, ठीक है, कैल्मोडुलिन जो है कहाँ है, साइटोसॉल में प्रेजेंट है। जैसे ही कैल्मोडुलिन ने जो है सेंस कर लिया कि जो है साइटोसॉल के अंदर जो है कैल्शियम की जो मात्रा है वो या अमाउंट है वो क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, तो ये क्या करेंगे, कैल्मोडुलिन जो है डायरेक्टली जो है सेंस करने के बाद में ये जो है आकर के कैल्शियम के साथ में बाइंड होंगे। जैसे ही कैल्शियम के साथ में ये बाइंड होंगे तो ये जो है क्या बनाएंगे, calcium calmodulin cascade या फिर calcium calmodulin कॉम्प्लेक्स। इसी को जो है हम आज इसका फॉर्मेशन जो है स्टडी कर रहे थे। कैल्मोडुलिन इटसेल्फ क्या है, कैल्मोडुलिन खुद क्या है, ये खुद एक प्रोटीन है, ठीक है। कैल्मोडुलिन क्या है, प्रोटीन है जो कि कैल्शियम के साथ में बाइंड करके क्या करता है, एक कॉम्प्लेक्स का निर्माण करता है, ठीक है, कॉम्प्लेक्स का निर्माण करता है। Then यही कॉम्प्लेक्स क्या करते हैं, जाकर के जो है फिर से ट्रिगर करते हैं for the formation of the another target protein. तो ये जो प्रोटीन है वो क्या कर रहा है, फॉर्म कर रहा है अनदर प्रोटीन को विद the interaction, ठीक है, जिसके कारण में क्या हो रहा है कि वेरियस सेलुलर रिस्पॉन्सेज जो हो रहे हैं वो सेलुलर रिस्पॉन्सेज जो हैं बन रहे हैं, ठीक है। तो आइए जो है जानते हैं कि ये जो calcium calmodulin cascade जो होता है इसका फंक्शन क्या होता है। तो ये जो calcium calmodulin cascade जो होता है ये बहुत सारे रोल प्ले करता है। जैसे कि जो है calcium calmodulin cascade जो होता है इसका one of the most important जो फंक्शन होता है वो होता है एक्टिवेट कराना कैल्शियम पंप्स को, ठीक है। कैल्शियम पंप्स को एक्टिवेट कराने का जो है इसका कार्य होता है। इसके अलावा जो है ये क्या करता है, बाइंड करता है कैल्शियम के साथ में, जिसके साथ में कैल्शियम और कैल्मोडुलिन जो है कैल्शियम और कैल्मोडुलिन जो है बाइंड करके, सॉरी calcium calmodulin जो है बाइंड करके क्या करेंगे, ये जो है calcium calmodulin kinases को, ठीक है, calcium calmodulin kinases को क्या करेंगे, ये एक्टिवेट कराएँगे, जिसके कारण जो है आगे चल करके जो है क्या होगा कि जो है सिग्नल ट्रांसडक्शन की प्रोसेस जो है फर्दर प्रोसीड होगी, ठीक है। तो यही क्या है हमारा सिग्नल ट्रांसडक्शन का calcium calmodulin cascade. I hope आज का ये जो टॉपिक है वो आपको समझ में आया होगा। Thank you.